जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी का स्वागत है मेरे hema ke vrat katha upay channel में। दर्शकों, आज की इस वीडियो में हम आपको dhan prapti का एक अचूक उपाय बताने वाले हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में ऑल को प्रेस करें हमारी इसी तरह की उपाय और कथा की वीडियो प्राप्त करने के लिए। सोमवार के दिन आप इस उपाय को कर सकते हैं, कभी भी इस उपाय को कर सकते हैं। सोमवार को करे करोगे तो ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ रहेगा। बाकी इस उपाय को आप कभी भी कर सकते हैं। भोलेनाथ की पूजा आप कभी भी किसी भी टाइम आप इस उपाय को कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, देखो जब भी आप शिव जी की पूजा करने जाते हैं और कोई भी उपाय अगर आप करते हैं तो पूरी निष्ठा के साथ करें और मन में दृढ़ संकल्प लें कि हाँ, हम इस कामना के लिए कर रहे हैं और हमारा ये काम अवश्य होगा। विश्वास आपको रखना है, तभी आपका जो भी उपाय करेंगे उसका पूर्ण रूप से आपको फल मिलेगा। आपको क्या करना है, शिव जी की पूजा करने तब भी जाते हैं तो सामग्री क्या लेनी है जब पूजा करते हैं, रोली मोली धूप चावल ये सभी लेना है जो सोमवार की पूजा करते हैं, जो हर किसी पूजा में चलता है, ये सभी चीज़ लेनी है। जो हमारे उपाय के लिए जो लेना है वो क्या लेना है, वो आपको बिना टूटे हुए इकतीस चावल के दाने, टूटे नहीं होने चाहिए, चावल के दाने लेने हैं और उनको हल्दी से रंग लेना है। इसके बाद आपको एक पान का पत्ता ले लेना है या फिर एक पीपल का पत्ता ले लें। अब आपको मंदिर जाना है। मंदिर जा कर के एक लोटे में आपको जल, जो पंचामृत होता है वो बनाए, पंचामृत नहीं है, दूध और जल ही आप ले सकते हैं और अभिषेक करें। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, इस तरीके से बोलते हुए आप अभिषेक करें। और अभिषेक जब आप कर रहे हो, जल चढ़ा रहे हो, तो आपका, आपके मुंह से ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय रुकना नहीं चाहिए, ठीक है। इस तरीके से करना है। इसके बाद आपको सभी को चंदन लगा देना है जो शिवालय में होते हैं, नंदी जी को, गाय को, गणेश जी को, शिव जी को, सभी को लगाना है और गौरा मैया को, सभी को लगाना है। इसके बाद आपको अपनी मनोकामना तीन बार नंदी जी के कान में दोहरानी है। जो भी मनोकामना है सीधे कान में आपको बोलनी है। और उसके बाद आपने जो इकतीस चावल के दाने लिए हैं, पान का पत्ता लिया है या फिर पीपल का पत्ता लिया है, उस पर आपको इकतीस चावल के दाने गिनकर रखने हैं और उनको लेकर के अपने हाथ में अपनी मनोकामना दोहरानी है और जो भी अपनी मनोकामना है और भगवान से प्रार्थना करनी है, अपना नाम बोलना है, गोत्र बोलना है और इसके बाद आपको क्या करना है, शिव जी पर चढ़ा देना है। खड़े होकर के वहीं ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय ग्यारह बार नाम उच्चारण करना है। इसके बाद दीपक जला देना है। दीपक जलाने के बाद आपको थोड़ी देर आंख बंद करके वहीं खड़े रहना है। इतना सा ये उपाय करना है, आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। dhan prapti की ये मनोकामना है अवश्य ही पूरी होगी। और वहाँ जब से वहाँ से जब आओ तो उस पत्ते से पांच चावल के दाने आपको घर लेकर आने हैं और ला करके किसी लाल कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में रख देना है।
आप ये क्या सोच में पड़ गई हो? तब कुम्हारन ने हाथ जोड़कर कहा, आंखें में आंखों में आंसू बह रहे थे, हे माता, मेरे घर में चारों ओर गरीबी बिखरी है, मैं तुम्हें कहाँ बिठाऊं?
आप फिर देखेंगे आपके धन की कमी कभी भी नहीं रहेगी, लगातार व्यवसाय बढ़ता चला जाएगा, कारोबार बढ़ता चला जाएगा, तरक्की होती चली जाएगी।
मेरे घर में ना तो कोई पद है और ना ही बैठने के लिए कोई।
आप इस उपाय को अवश्य करें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। बताने में छोटा है ये उपाय, लेकिन आप इस उपाय को करके देखें, आपको इसका फल अवश्य ही मिलेगा। ओम नमः शिवाय।